हेलो दोस्तों, स्वागत है METAMORPHOSIS में। मैं Nagendra फिर से आपका स्वागत करता हूँ और कई दिनों बाद ग्रामर की सीरीज़ लेके आ रहा हूँ। तो आज का वीडियो पूरा ग्रामर पे होगा। Noun पे हम लोग बहुत बातें कर चुके हैं और Noun की कुछ एक्सरसाइज भी हमने की हैं जिस पे मैं आप लोगों को कुछ और एक्सरसाइज ऑब्जेक्टिव स्पेशल जो सेशंस लूँगा उन पे करवाऊँगा। और अब मैं चलता हूँ अपने दूसरे टॉपिक पे जिसे हम कहते हैं Pronoun. और Pronoun बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि Pronoun की जो errors होती हैं वो इतनी जल्दी पकड़ में नहीं आती और हम लोग ज़्यादातर गलतियां करते हैं। तो चलिए without wasting time let's move towards pronoun. तो सबसे पहले ये सवाल उठता है कि Pronoun क्या है। हमने बहुत पहले ये एक डेफिनेशन सुनी है कि the words which are used in place of nouns are called pronoun, और ये डेफिनेशन सुनते सुनते हमें बहुत दिन हो गए। लेकिन हमें जब भी किसी ग्रामर या किसी लैंग्वेज में कोई भी चीज़ को अगर फंडामेंटली समझना होता है तो हमें सबसे पहले अपने आप से प्रश्न करना चाहिए कि ये क्यों आया। Pronoun का बेसिकली जो आ, इस दुनिया में आगमन था वो किन कारणों की वजह से था। तो इसके लिए मैं आपको एक बात आ, बताता हूँ कि कुछ एग्जाम्पल देता हूँ। चलिए एक बात करते हैं और बात करते हैं किसी एक लड़के की जिसका नाम है, मान लिया रोहित। तो मैं जब बात करना शुरू करता हूँ और मैं कहता हूँ आप जानते हैं कि रोहित एक Noun है। अब मैं आपसे बोलना शुरू करता हूँ कि लैंग्वेज में जब सबसे पहले कोई भी चीज़ों में नाम आए थे और नाम आए थे तो फिर लोगों ने उससे बातचीत शुरू की और जब भाषा का डेवलपमेंट हुआ तो Pronoun कैसे निकल के आया देखिए। तो अब मैं एक नाम को बार बार रिपीट करता हूँ। रोहित एक अच्छा लड़का है। रोहित कभी-कभी चेस भी खेलता है। रोहित रोज एक्सरसाइज करता है। रोहित एक आज्ञाकारी लड़का है। रोहित बाजार भी जाता है। रोहित पढ़ने में अच्छा है। रोहित बड़े लोगों का आदर करता है। थोड़ी देर बाद अगर मैं आपसे एक प्रश्न करूं कि आपको सबसे ज़्यादा इरिटेटिंग इसमें क्या लगने लगा है, तो आपको पता लगेगा कि जो सब्जेक्ट है, जो Noun है रोहित, वो आपको बहुत ज़्यादा इरिटेट करने लगा है क्योंकि वो नाम इतनी बार आ रहा है कि वो मोनोटोनी प्रोड्यूस कर रहा है। तो जब लैंग्वेज एक्सपर्ट्स के पास Noun आ चुका था और Noun जब सेंटेंसेस में बार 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 रिपीट हो रहा था तो वो पूरे लैंग्वेज के चार्म को, हर चीज़ का एक चार्म होता है, उसको किल कर रहा था। तो इसके लिए उन्होंने सोचा कि कुछ ऐसा होना चाहिए जो इसके बदले यूज़ किया जा सके या इसके इस मोनोटोनी को कुछ हद तक कंट्रोल कर सके और रिड्यूस कर सके। तो अब मैं इसी को कहता हूं कि रोहित एक अच्छा लड़का है, रोहित रोज चेस खेलता है, वह कभी-कभी बाजार जाता है, वह बड़े लोगों का आदर करता है, रोहित शाम को एक्सरसाइज करता है। तो अब ये मोनोटोनी ना सिर्फ खत्म हो गई बल्कि रोहित को जो मैंने एक वर्ड से रिप्लेस किया वह ये वर्ड जो है इसने रोहित और को एक दूसरे शब्द के माध्यम से आप तक प्रोपोगेट किया और साथ ही साथ जो सेंटेंस का चार्म था वो भी पूरा बैलेंस होके बरकरार रहा।
तो Noun की जगह पे कुछ ऐसे नए शब्द इंट्रोड्यूस किए गए जो Noun को ही रिप्रेजेंट करते थे, लेकिन Noun के ज़्यादा रिपीट होने की वजह से जो मोनोटोनी प्रोड्यूस हो रही थी उसको सही करते थे। तो ऐसे हमारा जो उद्भव होता है, ऐसे ओरिजिन होता है प्रोनाउन का। तो प्रोनाउन वो शब्द हैं जो Noun के इस बजाय यूज़ किए जाते हैं और Noun के रिपीटिशन की जो मोनोटोनी होती है उसको रिड्यूस करते हैं। तो जब ये प्रोनाउन खोज लिया गया तो सबसे पहले बात हुई कि प्रोनाउन में एक बात ये थी कि हमने जो शुरू में प्रोनाउन ढूंढे वो पर्सनल प्रोनाउन थे, यानी कि जो नाम हैं या लोग हैं उनके लिए, इंडिविजुअल के लिए यूज़ किए जाने वाले Noun, प्रोनाउन। और उन प्रोनाउंस में जो पर्सनल प्रोनाउन थे जिनको हम कह सकते हैं कि आई, मैं के लिए, किसी व्यक्ति ने अगर अपने लिए कहना you, he, she, it, they, we, ये सारे प्रोनाउन ढूंढे गए। इनके सारे प्रोनाउंस के टाइप पे मैं अभी डिटेल लेक्चर दूंगा अगली बार में। पहले मैं प्रोनाउन के इंट्रोडक्शन के बारे में बता रहा हूं। तो सवाल एक और गहरा उठा और वो ये उठा कि ये जो पर्सनल प्रोनाउन है इनको अगर हम एक डिफरेंट केसेस में नहीं रखते हैं, एक सही तरीके से उस बॉक्स में नहीं रखें जिससे इनके यूज़ का हमें पता चले, तो ये पूरा एक एक कंफ्यूजिंग बॉक्स होगा जिसमें हमें ये नहीं पता चल पाएगा कि कौन सा प्रोनाउन कहाँ यूज़ होना है। तो इसके लिए लैंग्वेज एक्सपर्ट्स ने जब काम किया तो सबसे पहले जो चीज़ निकल के आई वो आई कि प्रोनाउंस के मामले में जितने भी हमारे पास पर्सनल प्रोनाउन हैं उसके लिए हमें तीन तरीके के पर्सन डिसाइड करने होंगे, और वो होंगे फर्स्ट पर्सन के प्रोनाउन, सेकंड पर्सन के प्रोनाउन और थर्ड पर्सन के प्रोनाउन। तो ये जो पर्सन डिस्ट्रीब्यूशन था वो इनके बाद हुआ और वो किस तरीके से हुआ ये जानिए। देखिए, जब भी दो लोग आपस में कम्युनिकेट करते हैं तो कम्युनिकेशन के समय हमारे पास, आप जानते हैं कि कोई भी वर्बल कम्युनिकेशन में जब तक दो सिरे ना हो तब तक कोई भी कम्युनिकेशन नहीं हो सकता। It is a you can say prerequisite of a communication कि दो एंड होने चाहिए। एक होता है जो एंड आपको इनपुट देता है और दूसरा होता है जो आउटपुट लेता है, जो फीडबैक देता है। तो जब भी हम किसी से बात करते हैं तो एक और व्यक्ति होता है जो हमें सुन रहा होता है। तो जितने व्यक्ति बात करते हैं, जब भी जो भी व्यक्ति बात करता है वो कहलाता है फर्स्ट पर्सन। इसलिए जैसे मैं आपसे यहाँ पर मुखातिब हूँ तो मैं हूँगा फर्स्ट पर्सन, और जो व्यक्ति सुन रहा होता है उसको हम सेकंड पर्सन कहते हैं, और सेकंड पर्सन वो व्यक्ति होगा जो आपको सुन रहा है। अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो यहाँ पर आप सेकंड पर्सन माने जाएंगे। लेकिन अब सवाल उठता है कि थर्ड पर्सन कौन है। तो थर्ड पर्सन हर बार वो होता है जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं या जिसके बारे में आप सुनने वाले को बता रहे हैं।
तो हम अगर यहाँ पर प्रोनाउन के बारे में बात करें तो प्रोनाउन थर्ड पर्सन है। तो इस तरीके से अगर इसे सिंपली समझें तो एक व्यक्ति वो जो कम्युनिकेट करना शुरू कर रहा है और एक वो जो सुन रहा है, जो शुरू कर रहा है वो फर्स्ट पर्सन, जो सुन रहा है वो सेकंड पर्सन, और जिसके बारे में बात हो रही है वो थर्ड पर्सन। तो इस तरीके से जब ये तीन पर्सन डिसाइड किए गए तो पर्सनल प्रोनाउन को इनमें डिफरेंट बॉक्सेस में रख दिया गया। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन में वो सारे प्रोनाउन आते हैं जो बात शुरू कर सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि हम बात शुरू कैसे कर सकते हैं। तो हम बात सिर्फ दो चीजों से शुरू कर सकते हैं, या तो आई को यूज करके या वी। जब भी आप किसी के सामने खड़े होते हैं तो आप कहते हैं hello I am this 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 and I want to talk about this. या फिर अगर आप ग्रुप में हो तो आप कहते हैं hello we are from this institute and we are going to talk about this. लेकिन क्या कभी आपने कहा है hello you am fine and what about I? क्या आप अपनी ओर यू एम कहते हैं? कभी नहीं। तो जब भी आप बात शुरू करेंगे तो वो सिर्फ आई हो सकता है या वी हो सकता है। तो इसलिए फर्स्ट पर्सन जो कि बात शुरू करता है वो सिर्फ दो लोगों को लेता है, या तो वो आई हो सकता है और या वी। तो फर्स्ट पर्सन में हम क्लियरली आई और वी को रखते हैं और इनके अलावा कोई भी फर्स्ट पर्सन नहीं होता। यानी कि ये सीधे सीधे इस बात का इंडिकेशन है कि बात शुरू करने वाले सिर्फ दो ही व्यक्ति हो सकते हैं इंग्लिश के अंदर, English Grammar के अंदर, I and we. So they are placed in first person category. अब बात आती है सेकंड पर्सन। सुनने वाला कौन होता है? सुनने वाला हमेशा इंग्लिश में सिर्फ एक ही व्यक्ति होता है और उसको कहते हैं यू। यू के अलावा कोई भी इंग्लिश में सुनता ही नहीं है। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग मुझे लगता है। कभी-कभी अगर किसी पे गुस्सा आ जाए, और हिंदी में तो आपको उसको आप ही बोलना है, लेकिन आप इंग्लिश में यू बोल सकते हो। तो इंग्लिश में सुनने वाला हमेशा यू होता है। तो यू के अलावा कोई और है ही नहीं जो सुनेगा। आप जिस जो भी आपको सुन रहे हो, सुन रहा है, उसको आप हमेशा ये प्रोनाउंस करेंगे कि हेलो हाउ आर यू या what do you understand by this concept. आप कभी भी नहीं कहेंगे कि how, how are I and what I understand from this concept. ये बिल्कुल उल्टा हो जाएगा। तो जो भी सुन रहा है वो यू है, और इसलिए सेकंड पर्सन में सिर्फ एक व्यक्ति होता है पर्सनल प्रोनाउन में, वो होता है यू। अब बची बात third person. May I ask you one question कि हम दुनिया में कितनी चीजों के बारे में बात कर सकते हैं? तो आप कहेंगे सर एक हजार, दो हजार कुछ। तो मैं आपको बता दूं कि we can talk about any damn thing of the world. हम दुनिया में किसी भी चीज के बारे में बात कर सकते हैं। हम आकाश, पाताल, समुद्र, जहाज, साइंस, स्पेस, अंतरिक्ष, फिल्में, टीवी और जाने कितनी बातें आप कर सकते हैं, सोशल मीडिया। तो आप जानते हैं कि बातों का कोई अंत नहीं है, इसलिए बातें करने वाला जो मुद्दा है या सब्जेक्ट है उनका भी कोई अंत नहीं है। और फिर ये तो आप जानते हैं कि अगर बातें कम होती तो फिर हमारे बीच से एक बहुत बढ़िया कल्चर गायब होता है। वैसे तो सोशल मीडिया ने वो गायब कर ही दिया है, वो कल्चर है गप्पों का। गप्पों का कल्चर धीरे धीरे ख़त्म होने लगा वैसे, लेकिन बातें जब भी गप्पों में होती है तो आप जानते हैं कि वो बातों का सिरा कहीं से कहीं तक जा सकता है। इसलिए थर्ड पर्सन जिसके बारे में हम बात करें वो आई, वी और यू को छोड़ के दुनिया में कोई भी हो सकता है। तो हमारे अगर पर्सनल प्रोनाउन में लें तो ही यानी उसके बारे में बात करना, शी उसके बारे में बात करना, वी सॉरी दे, इट या फिर किसी भी व्यक्ति के बारे में, किसी चीज के बारे में, किसी वस्तु के बारे में बात करना, ये सारे आ जाते हैं पर्सनल प्रोनाउन में। जो थर्ड पर, पर्सन है उसमें बेसिकली पर्सनल प्रोनाउन की अगर स्पेसिफिकली बात करें तो आ जाएगा दे, ही, शी, इट। और अगर कोई लड़के का नाम है, सपोज रोहित कह दिया तो उसकी जगह ही वाले ही यूज होगा, और लड़की का नाम है तो उसकी जगह शी ही प्रोनाउन यूज होने वाला है। और एक और होता है जो बेजान वस्तुओं के लिए यूज होता है, हालांकि उसके कई और वेरिएशंस हैं, वो मैं बाद में बताऊंगा, उसको कहते हैं इट। तो इट भी आपका इसी कैटेगरी में आ जाता है। तो इट भी आपका इसी कैटेगरी में आ जाता है। तो इस तरीके से आपके तीनों पर्सन क्लियर हो गए, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। इन पर्सन्स के का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि पर्सन के बाद प्रोनाउन को टाइप में हम दूसरी वीडियो में जाएंगे। पर्सन के बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज है जिस पे बात करनी चाहिए, वो है प्रोनाउन के केसेस, जिसको डायरेक्ट इनडायरेक्ट बाद में सीखना होगा। अगर उसे प्रोनाउन के केसेस नहीं पता तो वो भी यहां पर अटक जाएगा। और प्रोनाउन के केसेस हमें किसी भी सेंटेंस को में यूज करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो केसेस होते हैं तीन, और वो तीन केस होते हैं। फर्स्ट केस होता है सब्जेक्टिव केस, दूसरा केस माना जाता है आपका nominative, sorry objective case. Subjective को ही हम नॉमिनेटिव भी कहते हैं, और ऑब्जेक्टिव केस दूसरा होता है, और थर्ड होता है पजेसिव केस। अब इनको बारी बारी से समझते हैं कि सब्जेक्टिव या नॉमिनेटिव केस क्या होता है। सब्जेक्टिव या नॉमिनेटिव केस का मतलब है जहां पर प्रोनाउन की वो फॉर्म, पर्सनल प्रोनाउन का वो रूप या फॉर्म जो सिर्फ और सिर्फ किसी सेंटेंस में सिर्फ एक सब्जेक्ट की तरह यूज हो सकता है, यानी कर्ता की जगह यूज होता है। मान लिया आप कहते हैं me am going to school, क्या ये सही सेंटेंस है? Me am going to school, कभी भी नहीं। आपको ये जब तक आई यहां पर नहीं लगाएंगे तो ये गलत हो जाएगा। I am going to school या he is going to school. तो आई एक ऐसा स्वरूप है पर्सनल प्रोनाउन का जो सब्जेक्ट की तरह ही यूज हो सकता है। तो ये है नॉमिनेटिव केस। तो नॉमिनेटिव केस में आई का नॉमिनेटिव या सब्जेक्टिव होता है आई, ऑब्जेक्टिव केस होता है मी और पजेसिव केस होता है me and mine, sorry my and mine. क्यों? क्योंकि आई है सिर्फ सब्जेक्ट की तरह यूज हो सकता है, मी ऑब्जेक्ट में आता है। जैसे he gave a pen to me, तो मी लास्ट में आ रहा है। और पजेसिव केस का मतलब क्या है? पजेसिव केस का मतलब है जब भी आप किसी चीज को पजेस करते हो तो आप उसके ओनर होते हो। जैसे I possess a bag, I possess a computer, तो आप उसके मालिक हो, तो उस चीज का आपसे रिलेशन है। तो पजेसिव केसेस हमेशा एक रिलेशन को बताते हैं। तो अगर आपकी कार है तो आप दो ही तरीके से रिलेट कर सकते हैं। दिस इज माई कार, तो माई यहां पर पजेसिव केस है आई का, या फिर आप कह सकते हैं दिस कार इज माइन, तो माइन भी पजेसिव केस है। तो इस तरीके से आई के हो गए सब्जेक्टिव आई, ऑब्जेक्टिव मी और पजेसिव दो माई एंड माइन। ठीक वैसे ही वी के हो गए subjective we, objective us and possessive our and ours. You के हो गए, सेकंड में आते हैं you subjective, you objective and your and yours जो है पजेसिव। लेकिन योर्स में आप एक चीज ध्यान रखिएगा, हम लोग एक गलती स्कूल टाइम से करते हुए आए हैं कि योर्स में हम Y O U R apostrophe comma और एस लगा देते हैं। ये हम एप्लीकेशन में भी करते हुए मैंने देखा है। तो ऐसा कोई शब्द नहीं होता, जब भी आपको योर्स कहना हो तो बिना कॉमा के सीधे योर्स लिखा जाता है, Y O U R S. Yours sincerely में भी यही वाला योर्स लिखा जाएगा। अब आते हैं थर्ड पर्सन में, ही के होते हैं सब्जेक्टिव ही, ऑब्जेक्टिव हिम और पजेसिव हिज। शी का होता है सब्जेक्टिव शी एंड, uh, आपका ऑब्जेक्टिव हर और पजेसिव दो होते हैं हर कॉमा हर्स। और ठीक ऐसे ही दे का होता है सब्जेक्टिव दे और ऑब्जेक्टिव देम और पजेसिव देयर और देयर्स। और ठीक वैसे ही इट का होता है इट, इट, इट्स, लास्ट वाला इट्स होता है पजेसिव केस। तो इस तरीके से आप जो है इन तीन केसेस को बांट सकते हैं। सब्जेक्टिव सिर्फ सब्जेक्ट की तरह यूज हो सकता है, ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्ट की तरह, और पजेसिव केस जहां पर आपको रिलेशन दिखाना है। तो मैंने इस वीडियो में सिर्फ आपको यह बताया है कि प्रोनाउन क्या था, प्रोनाउन की उत्पत्ति कैसे हुई, प्रोनाउन की जरूरत क्यों पड़ी, प्रोनाउन जब शुरू में आए तो वो पर्सनल प्रोनाउन कहलाए, पर्सनल प्रोनाउन के कितने टोटल केस बने, इतने तक हम आज डिस्कस कर चुके हैं। और अगली वीडियो में दोस्तों वो और इंटरेस्टिंग होनी है, जिसमें हम बात करेंगे प्रोनाउन के टोटल कितने टाइप होते हैं। और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज आपको लेके आऊंगा कि जो इट मैंने बताया था, इट के इस पूरी दुनिया में सिर्फ छह यूज होते हैं। उन छह यूज को मैं आपको सिखाऊंगा, फिर आपको इट की एरर में कभी भी कोई परेशानी नहीं आने वाली। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, जिसमें हम प्रोनाउन के टाइप पर डिस्कस करेंगे, इट के टाइप पर डिस्कस करेंगे, और फिर हम जाएंगे सीधे Errors of Pronoun पे। तो, तो ठीक है दोस्तों, आपसे विदा लेता हूं और मिलता हूं आपसे नई वीडियो के साथ। Thank you.